हेलो फ्रेंड, कैसे हैं? I hope अच्छे होंगे। तो हमेशा की तरह एक वीडियो और मैं लेकर के आया हूँ। तो आज का जो हमारा वीडियो गाइस, जैसे कि आपको मैं बता दूँ यहाँ पे ये टी वन vivo का टी वन, इसकी हम करने वाले हैं unboxing गाइस, जैसा कि मैं आपको यहाँ पे बता दूँ। तो unboxing में इसके फीचर्स के बारे में हम जानेंगे और इसमें क्या-क्या फैसिलिटी है वो सारा कुछ जानेंगे। तो चलिए फटाफट वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये vivo का टी वन है। जो अभी तक आपने vivo का टी वन देखा होगा, ये अभी नया जो अभी आया है ये vivo का, जिसमें मैं आपको बात करूं कि AMOLED display है। जो अभी तक आपने टी वन को देखा था उसमें गाइज मैं बात करूं तो, अ, उसमें AMOLED नहीं आता था, और ये जो आया है वेरिएंट ये आपका है। सारा कुछ मैं यहाँ पे बताने वाला हूँ गाइज, और इसके लुक और इसके फीचर्स के बारे में बताऊँगा और भी कुछ सारी चीज़ें बताऊँगा। सारा कुछ यहाँ पे वीडियो में मेंशन करने वाला हूँ, तो वीडियो को लास्ट टाइम तक जरूर देखिएगा। तो चलिए वीडियो को फटाफट स्टार्ट करते हैं, और आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और ऐसे ही टेक्निकल वीडियो आपको मिलती रहेगी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं गाइज़। फटाफट देखते हैं इसके साथ क्या-क्या है। तो ये हो गया आपका कवर, ये हो गया आपका फ़ोन का लुक, जैसा कि मैं आपको यहाँ पे दिखा दूँ। अभी मैं इसकी बातें करूँगा, साइड करता हूँ, और इसके साथ साथ क्या-क्या चीज़ें मिल जाती हैं मैं वो दिखा देता हूँ आपको यहाँ पे फटाफट। तो ये आपको चार्जर मिल जाता है गाइस। तो चलिए मैं शुरुआत चार्जर से ही करता हूँ। यहाँ पे जो इसकी चार्जर है गाइस, मैं आपको बता दूँ चौवालीस वाट का, यहाँ पे आपको मैं बता दूँ, यहाँ पे ये देख सकते हैं चौवालीस वाट का ये चार्जर है, जो कि सुपर फास्ट चार्जिंग है। समथिंग बीस से तीस मिनट में आपको ये फुल चार्ज कर देगा। तो उसके साथ एक चार्जर मिल जाता है, और इसके साथ आपको एक डाटा केबल मिल जाता है, जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं। और ये सिम इंजेक्टर एक मिल जाता है। सिम इंजेक्टर यहाँ पे देखने को आप देख सकते हैं, यहाँ पे सिम इंजेक्टर यहाँ पे मिल जाता है। और ये आपका डाटा केबल मिल जाता है, जो कि सी टाइप डाटा केबल होता है। तो ये तो रहा बॉक्स के बारे में, और हम इसके बारे में यहाँ पे पूरा भी मेंशन करने वाले हैं। इसके लुक को हम देखेंगे अभी कि इसका लुक कैसा दिखता है, सारा कुछ यहाँ पे हम अभी कवर करने वाले हैं। तो वीडियो को ऐसे लास्ट तक देखते रहिएगा गाइस। इसके सारे फीचर्स और सारे फंक्शंस के बारे में मैं यहाँ पे मेंशन करूँगा। तो गाइस, अ, मैंने इसको unboxing जब किया तो देखिए इसके साथ आपको कुछ मैनुअल मिल जाते हैं, कुछ वारंटी कार्ड्स वगैरह मिल जाती है, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो। ये इसकी वारंटी कार्ड्स वगैरह मिल जाती है। और इसका मैं प्राइसिंग की बात करूँगा, प्राइसिंग के बेसिस पे ये भी बात करूँगा कि फ़ोन्स लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए। तो आप यहाँ देख सकते हो ये ट्रांसपेरेंट आपको कवर मिल जाता है, जो कि इसकी जो क्वालिटी की अगर बात करें तो क्वालिटी भी अच्छी है गाइस। यहाँ पे ट्रांसपेरेंट आपको कवर देखने को मिल जाता है, क्योंकि क्वालिटी अच्छी है। उसके बाद अब हम फ़ोन की लुक वाइज अगर हम बात करते हैं गाइस, तो फ़ोन का लुक आप देख सकते हैं। तो ये देख सकते हैं, पहले तो इसकी कलर और डिज़ाइन की अगर मैं बात कर लूँ गाइस, तो इसकी कलर और डिज़ाइन जो आपको यहाँ, यहाँ पे देखने को मिल रही है, इसकी जो क्वालिटी है आप यहाँ पे देख सकते हो। सारा कुछ ये जो कलर है उसमें जो आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ पे इसके जो कैमरे हैं, यहाँ पे दो कैमरे में आपको दिखाई दे रहा है, तो इसमें तीन कैमरे, मेन कैमरा इसका ये है। मैं सारे इसके कैमरे के बारे में कवर करूँगा, पर इसके लुक को आप यहाँ पे देख सकते हो। इसका जो लुक है वो काफ़ी प्रीमियम टाइप का दिखाई दे रहा है। इसके नीचे अगर बात करूँ तो सी टाइप मिल जाता है, और आपको यहाँ पे ऑडियो जैक मिल जाता है।
और ये देख सकते हैं यहाँ पे सारी जो ये कर्व है, इसको मैं बता दूं गाइज, ये जो फ़ोन अभी लॉन्च हुआ है, ये जो फ़ोन पहले टी वन था, जो vivo का ये पहले टी वन था, इसको मैं अभी ओपन करूँगा। इसके फ्रंट से आप देख सकते हो, इसके लुक को देख सकते हो। इसका जो एल ई डी है यहाँ पे AMOLED display है गाइज। और इसकी मैं ये लुकिंग के बाद आपने यहाँ पे देखा जो कि काफ़ी अमेजिंग यहाँ पे दिखाई दे रहा है। इसके साइड प्रोफाइल अगर देखें तो साइड से भी काफ़ी अच्छा दिखाई दे रहा है, जैसा कि मैं आपको यहाँ पे दिखाने की कोशिश करूँ। बैक पैनल इसका कर्व है और थोड़ा सा इसका डिस्प्ले भी कर्व है, जैसा कि मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ। तो चलिए फटाफट इसको स्टार्ट करते हैं और इसके फीचर्स के बारे में भी हम यहाँ पे मेंशन करेंगे कि इसमें क्या है। तो ये vivo की ब्रांडिंग जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, पावर बाय एंड्रॉयड। और ये इसका जो मेन कलर्स है, कलर कॉम्बिनेशन है, जो आप इसको साइड प्रोफाइल से देख रहे हैं, तो इसके कलर भी आपको काफ़ी अच्छा दिख रहा है। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसा लग रहा है और ये मॉडल कैसा लगा और ये कलर कैसा लगा। तो चारे सारे फीचर्स के बारे में हम यहाँ पे बात करने वाले हैं। तो चलिए फटाफट इसको ऑन होने देते हैं और इसके थोड़े से फीचर्स के बारे में हम यहाँ पे देख लेते हैं। तो गाइस इसके फीचर्स की अगर मैं बात करूँ यहाँ पे, वो तो ओपन हो चुका है, फटाफट हम उसको ओपन कर देंगे। इसका सारे फीचर्स की अगर बात करें तो छः एक सौ अट्ठाईस और चार, चार चौंसठ में भी अवेलेबल होता है। सबसे पहले मैंने चार्जिंग की तो बात कर दी, यहाँ पे चौवालीस वाट की फास्ट चार्जिंग मिल जाती है यहाँ पे। इसमें आपको क्वालकॉम का प्रोसेसर मिल जाता है, जैसा कि आपको मैं बता दूँ स्नैपड्रैगन सिक्स एट जीरो। उसके बाद मैं बात करूँ इसका जो मेन है फैक्ट यहाँ पे मैं बता दूँ, इसका six point four four AMOLED display है, जैसा कि मैं आपको यहाँ पे कवर कर रहा हूँ, जो कि इस फ़ोन में यही खास करता है। जो ये vivo का टी वन आया था गाइस, जैसा कि मैं बता दूं vivo का टी वन, ये फ़ोन बस थोड़ा सा ये है कि ये फ़ोन फोर जी हैंडसेट है, इसमें फाइव जी सपोर्टेबल अभी नहीं है, जैसा कि मैं आपको यहाँ पे बता दूं। बस अभी आगे चल के इन फ्यूचर उसमें भी आ जाएगा। पर जो बट इसमें फाइव जी फ़ोन आ रहा था, उसमें जो डिस्प्ले था वो नॉर्मल डिस्प्ले था गाइस, जैसा कि मैं आपको यहाँ पे बता दूं। सारा कुछ यहाँ पे आपको फंक्शंस आपको देखने को यहाँ पे मिल गए हैं। बाकी कैमरे की अगर हम बात करें सारा कुछ, तो गाइस देख सकते हैं इसका लुक आप देख सकते हो, इसका जो डिस्प्ले क्वालिटी है, इसकी जो ब्राइटनेस क्वालिटी है आप यहाँ पे देख सकते हो। इसकी मैं फुल ब्राइटनेस कर देता हूँ, इसकी ब्राइटनेस क्वालिटी भी आप देख सकते हैं, बिल्ड क्वालिटी भी देख सकते हैं, इसका जो लुक है काफ़ी है। अब इसकी मेन कैमरे की बात करता हूँ तो 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा मिल जाता है, बाकी टू टू एम पी का और दो एक्स्ट्रा कैमरेस मिल जाते हैं। उसके बाद यहाँ पे मैं आपको मेन इसके सामने के कैमरे की बात करूँ तो सोलह एम पी का यहाँ पे कैमरा मिल जाता है, जो कि मैं कैमरा भी टेस्ट करके अभी आपको मैं दिखा दूंगा सारा कुछ यहाँ पे। गाइस ये जो फ़ोन्स है, जो सेगमेंट है, जो प्राइस में, जिस प्राइस में ये फ़ोन है, अगर आप अंडर देख सकते हैं इसके कैमरे को, मैं आपको टेस्ट करके यहाँ पे कैमरा भी दिखा दूँ तो कैमरा आप भी देख सकते हो, इसकी कैमरे जो क्वालिटी आ रही है काफ़ी अच्छी आ रही है। जैसा कि मैं बता दूँ इसका पचास मेगापिक्सल का यहाँ पे कैमरा आपको दिखाई दे जाता है। अगर मैं फ्रंट की बात करूँ तो यहाँ पे सारे पिक्चर्स और कुछ पिक्चर्स मैं लास्ट में मेंशन भी कर दूंगा आपको, कुछ पिक्चर्स यहाँ पे लास्ट में आपको देखने को भी मिल जाएंगे, जो कि मैं इसका डे और नाइट दोनों ही खींच करके आपको यहाँ पे इस वीडियो में के लास्ट एंड तक मैं आपको दिखा दूंगा कि इसकी पिक्चर्स भी कैसे दिखाई देती है। तो बेसिकली ये जो फ़ोन है, जो ये इसकी प्राइसिंग है समथिंग पंद्रह से सोलह हज़ार रुपये के बीच की ये फ़ोन है। जैसा कि मैं बता दूं, अगर आप सोच रहे हैं कि एक पंद्रह से सोलह हज़ार के बीच में एक फ़ोन लेने के लिए, तो vivo का ये जो ऑप्शन है, vivo का टी वन जो ऑप्शन अभी आया है वेरिएंट, ये जो वेरिएंट है गाइस AMOLED जो मेन खास बात इसकी डिस्प्ले के ऊपर ही है, क्योंकि अगर हम, हम गेमिंग कर रहे हैं, टच रिस्पॉन्स अगर मैं बात करूँ तो टच रिस्पॉन्स भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा दिखाई दे रहा है, क्योंकि जो सेगमेंट है, जो इस रेट में ये फ़ोन आया हुआ है, फिफ्टीन सिक्सटीन थाउजेंड के अप्रॉक्स में ये फ़ोन आपको मिल जाएगा। और सेल आते रहते हैं, फ्लिपकार्ट में भी सेल आया हुआ था, जैसा कि मैं आपको यहाँ पे सारा कुछ कवर कर दे रहा हूँ। तो इसकी टच रिस्पॉन्स भी बहुत अच्छा है और इसका जो प्रोसेसर है आपने देख ही लिया है कि जो इसका रैम है चार छः एक सौ अट्ठाईस यहाँ पे आपको मिल जाता है, स्टोरेज इसका मिल जाता है। बाकी अगर इसकी टच और बिल्ड क्वालिटी तो आपने देख ही लिया। साइड से जो इसका प्रोफाइल है, जैसे कि आप देख सकते हैं, इसका जो बैक पैनल है वो कर्व है और इसका कैमरे का भी लुक भी काफ़ी औसम दिखाई दे रहा है। नीचे का भी आप देख सकते हैं कि आपको सारा ए टू जेड मैं इस वीडियो में कवर कर रहा हूँ। तो वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब, शेयर और कमेंट करके ज़रूर बताएं किस सेगमेंट में ये फ़ोन कैसा है। सारा कुछ यहाँ पे जो आपने टी वन का unboxing अभी तक देखा था वो देखा था आपने फाइव जी फ़ोन का देखा था गाइस, पर ये जो फ़ोन है गाइस ये है हमारा फोर जी हैंडसेट है। बस इसमें एक ही एक बग्स है, बाकी तो इसमें और कोई बग नहीं है। बाकी फ़ोन की रिस्पॉन्सिबिलिटी अगर देखा जाए तो बहुत ही अच्छी है इसकी क्वालिटी। अगर मैं इसके नेटवर्क और सिम में भी आपको अगर दिखा दूँ तो आपको यहाँ पे कवर पता चल जाएगा। फ़िलहाल अभी इसमें कोई सिम नहीं लगा हुआ है, अगर सिम लगा होता तो मैं यहाँ पे आपको दिखा भी देता, डाटाबेस भी दिखा देता। यहाँ पे नेटवर्क में भी आप देख सकते हैं यहाँ पे सारा कुछ एल टी ही। अगर मैं यहाँ पे बात करूँ यहाँ पे तो देख सकते हैं यहाँ पे अभी फाइव जी का नहीं है। ये फ़ोन जो है टी वन का भी आया था सेल में, तो उसी से ये unboxing मैंने आपको यहाँ पे देखा ही है। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.